नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ सर्गम पन पर आप सभी का स्वागत है हमारी खास देशकर्ष गुरु मंत्रों में अगर आपने गौर से देखा हूँ तो भोलिनात के शीश पर चंडरमा सुशोबुध होते हैं तो क्या आपने कभी सोचा है कि भगवान शुफ का चंडरमा से क्या संबंध होता है तो आज हम चंडरमा से जुड़े रहस्यों के बारे में बात करेंगे लेकिन इसके साथ और कौन से अन्निविश्य होंगे ये भी जान लेते हैं चमत्ते चांद की तरहा कैसे चंडरमा की चंडरमा की किस्मत कुंडे की बुरे प्रभाव को दूर करने के लिए चंडरमा को कैसे करें मख़बूद जीवन में आने वाले संकटों को कैसे रुकेगा चंडरमा क्या चंडरमा की वज़े से आपकी सफलता रुकी ही है आज जानेंगे उपाई गुरुदेव आज हमारा जो स्पेशल एपिसोड है वो चंडरमा पे है तो शिर्वाद भी चंडरमा से ही कर लेते हैं कि चंडरमा का हमारी कुंडी से क्या संबंध होता है बटा हिंदोस्तान हिंदोस्तान में जो भी बसता है वो सनातनी है और जो सनातनी है वो भूले नाथ उसका सब्रूप उसकी किर्पा उसकी सोच उसके करम से दूर रही नहीं सकता आप भूले नाथ का जब सब्रूप देखते हैं तो आप क्या देखते हो कि एक ऐसे भगवान साब में बैठे हुए हैं जिनने कोई सूने चांदी के वस्तर नहीं धारन किये हुए हाथ हों में अंगुठिये नहीं हैं शर्स्त के नाम पे साइट पे एक भाला तो जुरूर रखा हुआ है तुर्शूर जुरूर रखा हुआ है लेकिन और कुछ नहीं लेकिन उनके गले के अंदर सरपों की माला है कंट मीला है जटा है जटा से गंगा में या बैर नहीं है और चंदर्मा सरपे विरासमान है के हैं वो उनके मस्तक पर वो भी रास्मान है तो अब ये भूले रात का सवरूप यानि कि चंद्रमा समझा क्या रहे हैं समझा ये रहे हैं कि जिनकी जर्म कुली के अंदर चंद्रमा अच्छा होगा जैसे हम ये कह सकते हैं इसका सबसे बड़ा एक्जामपल अगर हम देखे कोई तो इस धर्ती पे जिनोंने अवतार लिया शिरी कृष्ण जो सोला कला संपूर थे चंद्रमा के सारी कलाओं में समझा थे तो ये गुल होने चालिए लिकें कैसे अब जो घर का बड़ा होता है बेटा वो अगर भोले नात के रूप में रहे चंद्रमा को अच्छा बना करके चले तो गरस्ती बहुत ही बड़िया चलती है कैसे इसका मैं आपको खुलासा करत जैसे भोले नात का सवरूप है आप देखो उनके गले के अंदर सब्रमा थे इसका मतलब या है कि घरस्ती में रहते हुए दुनियादारी की मसीबत परिवार के अंदर किसी ने किसी को कुछ कह दीया किसी की बात किसी को बुरी लग गए किसी को कुछ हो गया को किसी का मिलनी चाहिए किसी का ये इतियाग नजर आता है इन सारी चीजों को जब सुनता है ना इनसान तो ऐसे लगता है कि मेरे गले में सांप पड़ गए हैं गर के बड़े का ये हाल होता है तो वहाँ पर ये सवरूप ये समझाता है कि ये बाते ये सरब रूपी बाते तुम्हारे आसपास तो मंडराती रहेंगे लेकिन अपने कंट को सदा नीला रखना यानि कि कोई भी ऐसे कड़वे शब्द बुरे शब्द अपने मुझे मत्यकालना बुरी बात जो आसपास के महौल में हो गई उसके अनुसार कई बार बहुत कड़वा बोलने को मन करता है लेकिन वो कड़वी बात आपके कंट तक आते अटक जाए लेकिन बाहर ना आए वरना घरस्ती तूचाएगी खराब होगी रिष्टे खराब होगी क्योंकि माल लो आसपास में आपका ही भाई भेन आपी का कोई बच्चा आपी का कोई रिष्टेदार किसी लालच में वश्ट आपको तरह तरह की कहानिये बना करके सुना रहा है और वो समझ नहीं पा रहा उस वक्त में बहुत आवेश्याता है समझे लेकिर उस वक्त में ही सहर शीलता अपनाना समझे इसी को कहा गया कि भोले नाथ ने कंट में विष्ट रखा हुआ है तो जो घर का आपका बड़ा है या जो भी ये लोग एपसोड देख रहे हैं घर के अगर बड़े हैं उनको सदा अपने कंट में विष्ट रखना चाहिए पिर जो घर का बड़ा होता है वो घर वालों की जरूरतों को पूरा करता है वो अपने बच्चों की फीसों को उनकी जरूरतों को पूरा करेगा रिष्टदारी के अंदर खर्च होने वाले जो पैसे हैं उनका ख्याल रखेगा कहीं बेहनों की बवाओं के यहां शादिया आगी वहां पर बच्चों के लिए कुछ ना कुछ देना और बिरादरी में अपनी इजर को उठाने के लिए अपनी इजर को बनाई रखने के लिए वहां के खर्चे करेगा समाज में कोई समाजी काम हो रहे हैं बंडारे होगे उनमें कांट्रिबूट करने के लिए कुछ न कुछ कर्चे करने पड़ेंगे यानि कि अपने लिए ने कपड़े भले ही नासे लवाए लेकिन दुनियादारी की अंदर इस जरकाइम रखेगा इसलिए जैसे साधे पहन रहा पहन नेता हो ऐसा बड़ा होता है घर का फिर तीसी पास यह जो एक तरफ तो चंदर्मा स्थिर है और दूसी तरफ चंदर्मा गंगा के रूप में बैरा है इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि हर वक्त दिमाग को ठंडा रखके आपको अभी अगर बेटे के बारे में सोचना है तो थोड़ी दिर बार बेटी के बारे में सोचना है जब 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 बेटी के बारे में सोचना चंदर्मा यानि की जो अच्छी गुद्धी का मालिका उनके अनुसार अपने दिमाग के अंदर ही डिसीजन करके रखो और जरूरत पढ़ने पे उसे फिर अपने विचार के रूप में गंगा की धारा को बाहर में कर लो समझे और जो की बाहर आए तो वो शीतल जल जैसी हो ताकि आपके विचार शीतल जल की तरह होने चाहिए गंगा में ये के जल की तरह होने चाहिए कि उसका जो सामने वाले अनुभाव या अनुभुती करे बैटा जब महसूस करें तो उनको ऐसा लगे कि यस आदमी में बिलकुल सही बोला और बिलकुल तोल के बाद बोली और इसमें किसी का आहित नहीए किसी का दुक नहीए है, मुस्लिम है, सिख है, इसाई है, जैनी है, बदिजब, कोई हो, और इसलिए भोले रात का सवरूप सब के लिए है, समगे, और हमारी जाद भी रादरियें अलग हो सकती है बेटा, लेकिन अगर देखा जाए, घर के अंदर बड़े तो एक ही तरह की होते हैं न, ठीक है, ज को दे दी है कि ये भोले नात का सब उप है, लेकिन जब ये खराब होते हैं तो क्या होते हैं, इसके बिलकुल विप्रीत होते हैं, बिलकुल विप्रीत कैसे, ऐसे इनसान की सोच विचार में धहरे नहीं होता, उनको सब तो जल्दी जल्दी चाहिए और उड़ते उड़ते चलते हैं जिस चीज के बारे में पूरा सीखा नहीं होता हूं उनको कहते हैं हाँ हमें आती हैं करने जाते हैं तो फेल होकर के पैसा गवा के आते हैं कमा के नहीं आते हैं कई बच्चे आपने देखे होंगे कि अपने घरवालों के कितनी जगा पैसा लगा करके कितनी जगा ब अपने बच्चे के संबंद कभी ये गर्फेंड बना रहा है, कभी वो दूसरी दोस बन रही है, कभी तीसी दोस बन रही है, ये जिनकी स्थिर गुद्दी नहीं होती हैं बिटा, इनका चंदरमा खराब होता है, और यहीं से आपको अंदाजा लगा लेना चाहिए कि भविश शुरू किया है, मेरे फलाने दोस्तने ये काम शुरू किया है, अगर उनके साथ मैं पैसे लगा दूगा दूगा तो ये कमा जओंगा, ये जितने करण में न बिटा, समय से पहले ही करने की जो बच्चा सोचता है, बिटा, ये सब चंदरमा खराबी के बाला है, और चंदर कि गाड़ी का एक्सिदेंट भी बार बार होता है बार बार खरोचे लगती है आप उसे नहीं कारण या बाइक ले करके देख लीजिए उसके बावजोर उसे खरोच लगना आई दिन खराब होना कुछ नो कुछ खराबी उसके अंदर बो बनके रहेंगी जिनका चंद्रमा ख परटी को संभालना कैसे है उससे जो फाइदा आ रहा है उससे लगत और वो फाइदा बनाके कैसे रखना है ये बच्चे की समझ भी नहीं आता है बच्चा फिर बापके खिलाफ एक ऐसी प्लानिंग करता है कि अच्छा ये बेज देंगे तो वहां लगा देंगे अरे वहा और ऐसा बच्चा हमेशा पैसा लगाने के बारे में सोचता है बिना लगाए कमाया कैसे जाए उसकी समझ भी नहीं होता है धैरे नहीं होता है आपने देखा होगा कई लोग इतने कंजूस होते हैं कि अमीर होने के बाफ़ दूदो रुपे बचाते हैं और एक गरीब सा किर अगर उन्हें कोई रखा भी हुआ है तो उसके यहां भी किराया मांगने जाते तो उसकी चाई जुमियों पीके आते हैं समझे और बार बार उसको मजबूर कर देते हैं पैसा देने के लिए धैरे के साथ ही करते हैं यह कंजूसी तो है लेकिन यह चंदर्मा का अच्छापन भी है तो अंगे लेकिन इसके विप्रीत जिनका भी चंदर्मा खराब होता है बेटा अगर वो घर पे कार खरीद के लाए हैं तो जब तक वो पूरी रिष्टदारी को दिखानी देते हैं उन्हें चैन नहीं बाता है अगर उन्हें घर नया बनाया है और उसके इंटीरियर पे कुछ खास करवाया है जब तक पूरे महले पडोस दोस्तों को बुला करके पार्टी दे करके अपना पैसा गवा करके उनसे वावा नहीं करवा लेते हैं उनको चैन नहीं आता और अपने आपको बड़ा दिखाने के लिए अपने आपको मेंती दिखाने के लिए अपने आपको अमीर दिखाने के लिए सारे चाले कर मारते हैं जेब में भले टका बचे ना बचे समझे, चंगरमा पूरी तरह से खराब हो जाए तो ऐसी वस्ता के अंदर इनसान जितने शनी के काम करता है चाहे रोड बनाने के, चाहे मकान बनाने के चाहे मशीनरी चलाने के, चाहे गारी टेक्सी चलाने के काली वस्तों के काम किसी भी तरह के हो बेटा लुहा और काला रंग और लेवर से करवाने वाले काम इनकी जिन्दगी में जहर बन जाते हैं और यह ऐसे किसी भी काम में जाते हैं उसी में नुकसान उसी में नुकसान यही सब को चलता रहता है और ऐसे इंसान की मा या तो देवता होते हुए भी बेटा बहुत दुख पाएगी कारण कुछ भी हो सकते जुबर में या उसके दिमाग यानि कि ऐसे बच्चे की मा के दिमाग के कारण घर वाले दुख पाएगे है उनके सभाव की वज़े से दुख पाएगे और वो भी नहीं तो ऐसी मा शरीरी कष्ट बहुत पाती है तीनों में से कुछ भी हो सकता है कारण एक ही होता है कि चंदर मा पीड़े तै अलग लग जगा पर या अलग लग सीन बनाती है और यही नहीं ऐसे बच्चे सारी जिन्दगी बस एक ही बात करते है कि जब सामने कोई आता है जिसके सामने शेखी बगार नहीं है तो उसको कहते है काम बहुत बढ़ी है चल रहा है और जब वो अकेले में रात को घरवालों के साथ बात कर रहे होते हैं कहते हैं करजे में डूब गए, मर गए, कुछ नी बचेगा, ये है वो है, ये सारा कुछ हो और करजे के वक्त में भी वो एक नया काम करने के लिए सोच रहे होते हैं कि यानि कि फिर पैसा कहीं से उठाएंगे और फिर कहीं न कहीं लगा के फिर डूब गएंगे. इतनी खराबियें देता हैं चंदर्मा अगर खराब हो जाए इसलिए हमारे जो रिशिमनी रहे हैं सादू संत रहे हैं पिछले उन्हें एक बात कही है कि अगर कहीं पर भी कोई पेश नहीं चल रही है तो प्रमात्मा की शर्र में जाओ समाधी लगाओ ध्यान लगाओ चंदर्मा को अच्छे करने का सबसे उत्तन तरीका क्या है कि सुबह सवेरे उठकर के आप कम से कम कम से कम 15-20 मिनट ध्यान में रहें लेकिन ध्यान लगाने में करना क्या है कुछ नहीं करना अपने दिमाग को खाली करो दिमाग को खाली करने का एक ही तरीका है कि आप जिस भी अपने प्रभू को मानते हैं जिसको अपना बड़ा मानते हैं जिसको गुरू मानते हैं वो या भोले ना थी बस आप आखे बंद करके उनका एक चित्र देखना शुरू करो जिसके अंदर वो भी समादी लगा के ध्यान में और शांत मुद्रा में बैठे बस ये देखना शुरू करो और सीड़े वहां पर ध्यान के अंदित रखो और 15-20 मिनिट ऐसे ही ध्यान को रखो और जब उठे लगो तो आप एमेजन करो कि वो आपको अशीरवाद दे रहे हैं और कारें के अंदर कामयाबी का एक तरह का अशीरवाद दे रहे हैं समझे इस तरह का अशीरवाद लेकर के और उसके बाद धीरे धीरे करके सबसे पहले ये सोचो कि कल मेरे से कौन से गलत काम होगे जो मुझे आज नहीं करने किसमें मैंने जूट बोला किसमें मैंने दिखावा किया मुझे इन चीजों से बचना कैसे सबसे पहले ये सोचो और दूसरा ये सोचो कि आज मुझे किस करम पे निकलना है किस काम के उपर निकलना है जिसको मैं दिखावा किये बिना और जूट बूले बिना मैं करके आँगा और जो लिगल तरीका मनता उस तरीके से करके आँगा इतनी सी exercise पहले 15-17 दिन के अंदर ही आपको result दिखा देगी कि चंदर्मा अच्छे होने लगे हैं चंदर्मा बुरे हो जाए तो और भी हजार तरह की मुसीब्ते होती है तौपटी नहीं बन पाती घर के अंदर सीलन आती है घर को कितना भी अच्छा बनाने लगो कोई ने कोई टूट फूड निकल लिया आती है कुछ नों कुछ खराब हुआ रहता है सबगे और ग्रस्ती के अंदर भी कलेश, किश-किश-बाजी, दवाईयों के दौर ये सब आम होते है और ऐसी अवस्था हो जाए तो बटा सबसे उत्तम उपाई इससे फसे हुए पैसे भी निकल करके आते है ये भी मैं आपको बताओं कि अगर कही हुए आपके पैसे मर गए कही या फस गए कही तो वो भी निकल क्याते हैं और वो पाई क्या है एक स्टील की कटोरी लीजिए, 43 स्टील की कटोरी लेनी है आपने और अनार लीजिए अनार का एक छिलका उतारिए सारे उसके दाने अलग कर दीजिए उस एक ही छिलके के छोटे छोटे काटके चुरासी टुकडे काट दीजिए काटके उस तील की कटोरी में डालके उसको दूद के साथ भरके अपनी सराने रख लिए और सुबा उटकर के मंदिर के अंदर जो पीपल लगा हुआ हो उसके अंदर कटोरी सहीत रखाईयो और परनाम करके आईयो और मनशाय है ये मांग कैं ये भोले नाथ से कि भोले नात मेरे घर में सुख शानती चैनलाना मेरे कारों में बर्कते लाना मुझे वाहन प्रॉपरूडी का सुख देनां और अगर कहीपैसे अटके है तो बेटा उसका नाम लेकर ये भी कह सकते शुए क्यों प्रभू हमारे जीवन में चल रही है जब तक ये जूट मूट का बड़ा रईस बनने की आपके अंदर आदत चल रही है स्वेम भोले ना थी आपको अमीर नहीं बनाने वाले क्योंकि चंदरमा खराब है अमीर बनेगा ही वही जो इन सारे चक्र से निकल जाएगा और सात्विक और सहस्ता की बुद्धी से अपने कामों का जबने प्टारा करने लगेगा तब इंसान अमीर बनेगा और दिखावे में तो पले पले से जाना है बटा कुछ आना तो है नहीं तो इसलिए इस दुनिया के अंदर जितने चोर हैं ठग हैं दिखावा करते हैं बातों के जाल में उलजहा करके पैसे कमाते हैं बटा आज तक किसी को अमीर देखा है क्या कोई नहीं बनते बस यहीं करते हूँ जीवन गुजार देखते हैं तो इसलिए यहीं से शुरुवात करो अपने आपको अमीर बनाओ भूले नाथ की किव पापाओ लेकिन मान सकता अच्छे वाली राद के खुश्याद बाता इससे पहले आगे बड़े गुरुदेव हमारे साथ एक लाइब वीडियो कॉलर जोड़ गई है हमारे साथ सिम्मी जुड़े हुए है नमश्कार गुरुजी मेरा नम सिम्मी है मैं दिली से बात कर रहे हूँ मैं अपनी कजन दिवांची के बारे में जानना चाती हूँ जिसकी जनम तीती पाच उटूबर 2006 है रात 9 बच्टे 47 मिनट पे जनम स्थान दिली है मुझे इसकी केरियर स्टडी और फीचर के बारे मे जानने है जिस बच्टे की तुमने डेटबर दी है इसकी कुली के अंदर चन्दमा पूरी तरह से पीडित होता है तो ये एक तो घर के अंदर के सुक्षानती संब्रदी इसके लिए खराबी कहला देता है उपर से शनी देव की दरश्टी सूरे के उपर पढ़ रही है जो को आई दिन दुख तकलिफे या उनके सुख में ही कमी कुछ से कुछ ये तरह करता है फिर उपर से शुकर केतु का मेल चौते घर के अंदर बैठा हुआ घर की मन की सुखशानती का खराब होना और शादी के बाद मेरे लाइफ के सुखों के लिए भी दिखते बना फिर यह ही शुकर केतु की दृष्टी चंद्रमा के उपर बैटा ये अपने आपको पढ़ने भी ढंसे नहीं देता और कुछ ढंसे करने भी नहीं देता लेकिन इसकी कुण्डी के अंदर सूर्य बुद्ध और मंगल की युति कहते हैं कि ऐसा इसा इसा जो भी काम करेगा पूरे ज इसके पास से सारे ऐसे काम होंगे जो कि बहुत अच्छे पर रहें और जीवन के अंदर ये अच्छा नाम भी कमा सकते क्योंकि काम करने की इताकत बहुत है किसी भी चीज को सोच लिया तो उसके लिए कुछ भी कर जाने की ताकत है इसमीं तो इसे रजस्टा के अंदर कही इस खराब शनी की ना चले, इसके लिए शनी के उपाई तो सारी उम्र के है इसके, अब करना क्या है, सबसे पहले इसकी कुम्ली के अंदर ये चंदर गयान बना है, तो जब भी चंदर गयान आए, तो उसके लिए बिटा, देस नारियल पूजा वाले, और थोड़े से साबु बदाम लेके जलप्रवाश जरूर करें, एक तो यह उपाई, हर चंदर गयान के मध्या में करना है, दूसर उपाई बिटा, हर रवी वार को लाल जंडा तिकोना, गोटा किनारी वाला लेके, मंदिर की छत के उपर डंडा लगाके, उनको वहां पर लगाके आई, और तीसर की डाल, वो मंदिर के दना 200 ग्राम देदो, चाहे 600 ग्राम देदो, आप इन उपाईों से होगा क्या, मैंने जान बूच के यह लंबे वाले उपाई दिये हैं, जो कम से कम साल साल भर चलाने पड़ेंगे, क्योंकि बच्चा अभी छोटा है, तो अगर यह धीरे धीरे करके अगर कोई बड़ा होता तो मैं 43-47 जिनके उपाई देता है, इन उपाईों से होगा क्या, कि शनी और राहू की खराब छटा इसके पास से छट जाएगी, सात्विक्ता, धैर्या, यह सब कुछ इसके अदर आजाएगा, और यह अपनी परफेशनल लाइफ की तरफ बहुत अच्छा बढ़ना शुरू होगी, जो कि अगर किसी भी तरह कि आप इसे ऐसे कोर्सिस करवाते हैं, जिसके अंदर की एरपोर्ट के उपर नौकरी हो, कस्टम विभाद में नौकरी हो, या आप इसे पाईलर मनाना चाहे, एर होस्टिस मनाना चाहे, कुछ भी ऐसा, जो जहा पाजों की इंजिलिंग ही, इसके लिए वो भी बहुत अच्छा यह हो सकता, क्योंकि प्राक्रम में शरीम भी है, तो बटा, इस तरह के किसी भी प्रफेशन में आप इसे डालते हो, तो इसके लिए बहुत बैतर रहेगा, लेकिन जब भी मकान बनेगा, रेनुवेशन होई प्रफेशनल लाइफ और नौकरी के लिए इसके कुली बहुत बेतरी है, खुश्या बाता है इस कमजोर चंद्रमा को ठीक कर सकते हैं चंद्रमा जिन बच्चों का खराब होता है, उनकी सबसे बड़ी प्राबलम होती है, डबल माइंडेड होना, कन्फ्यूजन में बढ़ना और अपने लिए स्वेम डिसीजन ना ले बढ़ना बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं बटा, जो माबाप तो आकर के कहते हैं कि नहीं हमने ये करना है और ये डिसाइड कर लिया और ये इस तरह से है लेकिन confidence और उनका ग्यान, उसके ओपर माबाप को वरोसा भी होता है, ये इस बोल देते है लेकिन बहुत सारे बच्चे आपने देखे होंगे जिनकी आँखों पर चश्में भी लगे होते हैं, उनकी आँख में खास तोर पर राइट आई के अंदर बार बार तकलिफ भी आती है, समझे और बार बार ऐसा बच्चा कन्फ्यूजन में पढ़के, डबल माइंडिड होकर के माबाप के समझाने के ऊपर भी पूरी बात नहीं समझ पाता और समझाने के बावजूर वो ये कहता है कि मैं कैसे करूँगा, कै, ऐसे बच्चों को आपने देखा होगा कि ये बहुत जल्दी दूसरों की बातों में भी आ जाते क्योंकि अपनी ही प्लानिंग की बुद्धी इतनी लंबी चोड़ी नहीं होती तो अंगे ब्यारे से अच्छे बुरेता निर्मे नहीं कर पाते ऐसे बच्चों के दोस्त अगर खराब मिल जाएं तो बच्चा अपने आप खराबी के अंदर डूपता चला जाता है बहुत सारे बच्चे आपने देखे होंगे बच्च्पन के अंदर ही बेटा वो ड्रक्स लेने लग जाते हैं या किसी भी तरह के नशे बीरी सिग्रेट के अंदर चले जाते हैं कि बच्चे शराब पी लेते हैं ये इन बच्चों को बचा के रखना बहुत जरूरी है जिनका चंदरमा कमजोर होता है उनकी कंसंडरिशन इतनी कमजोर होती है कि वो जब पड़ने बैठते हैं तो इधर उधर के कई तरह के विचार उनके दिमाग में आते हैं वो बच्चा उपर बैठके पढ़ रहा है या अपने घर में चुबारे के उपर पढ़ रहा है लेकिन उसके कान बाहर खेल रहे बच्चों के उपर उता है और बच्चा यहां पढ़ रहा है लेकिन घर के अंदर नीचे क्या चल रहा हो उसके उपर ध्यान होता है यानि कि कभी भी वो कंसेंट्रेट नहीं कर पाता और ऐसे बच्चों की सबसे बड़ी प्राबलम क्या है कि जो मैथमेटिक के फर्मूले है उनको समय नहीं आते है वो रेटाफिकेशन करते हैं याद करते हैं और याद करके एक ही सवाल अगर याद किया तो वही लिखने के लिए त्यार रहते हैं उनको लॉजिक नहीं याद होता और जिसका भी चंदर्मा खराब है बेटा वो लॉजिक से पढ़ाई तो कर रही नहीं सकता है लॉजिक ही खरता है चंदर्मा अगर खराब हो गया तो बच्चा ना बैठे बिठाए अपने बिस्तर पे बैठे हुए सोते हुए अपने ख्यालों में गुम रहेगा और ख्यालों के अंदर ही बड़ी बड़ी बिल्डिंगें मना देता है और उन सपनों के जो जाकते हुए देखे जाते हैं उनके परभाव की वज़ा से ऐसा बच्चा जिम्ड़ी के अंदर कोशिशे भी ऐसी ही करता है कि जिससे जल्दी जल्दी उसको सब कुछ मिल जाए उसको ब्रैंडिड कप्डे मिले उसको ब्रैंडिड चीज़े मिले उसके पार लगजरी कार हो सबगे और यह सरा कुछ हो और दिखावे में जा सके क्योंकि जो बड़ों की आदब बड़े होके बनती है वही बच्पन से तो डेवलप होती है यानि कि बच्चा दिखावे में जाना जाता है तो इतना अच्छा बनके निखाएगा कि उससे अच्छा कोई नहीं है लेकिन गहराई से जब अनलाइस किया जाएगा तो पता कि जो तो इज़ी इज़ी था उसके अंदर अच्छा बनके दिखा दिया जो मुश्किल है जहां पूर पूरा ध्यान लगाना था जहां अकरमंदी से काम करना था वहां पर वो फिसदी सामने आ है तो ऐसे बच्चों की लिखाई पढ़ाई भी नहीं निकमाते है और अगर इस तरह का चंद्रमा खराब है और आपके घर पे किसी भी तरह का दो रंगा जानवर है जिसका काला और सवेद दोलों ही रंग है तो बेटा ये इस बच्चे के लिए और ख्राब सामने नहीं go तो सबसे पहले अगर जानवा रखा हूँ उसे निकालता हो सकते हैं अगर ऐसे वस्ता हो तो ऐसे बच्चे के हाथ से तर्ताली जिन जो माथे के ओपर किसी जोगा घर पे जानवा रखा हूँ उसका सफिर पन हो तो उसको तर्ताली जिन काली सियाही के साथ काला करते हैं एक त सकते हो तो ये तरतानीस दिन काली से आई उसके पास से जल पर्मा कर बारो ताकि ये बुरापन खत्म हो जाए और ऐसे बच्चे को अश्वगंदा थोड़ी सी ले करके जड़ी गुटी होती है ये कोई लुकसान ने इसका लेकिन देनी बहुत ही कम है समझे है आप ये लगा कर्एंग अब यहां पर हमें इसके मित्र गयहों की भी साहिता देरी तो उसके लिए हम क्या तरेगी तांबय का लोटा लिया तंबय के लोटे के के अंदर concentration देता है बच्चे की बुद्धी को स्थिर करता है और बच्चे के पास से धैरे से सारे काम करवा के उसे समयदा साबित करता है और सबसे उत्तम एको पाए वो क्या होता है कि चांदी की अंगूठी के अंदर 4-5 रती का मूंगा लगवा करके उस बच्चे को रिंग काले रंग से दूर रखना चाहिए आप यह करके देखो बच्चे के अंदर अगर कोई इस तरह के अगुन भी है या उसकी कंसेंटेशन में प्रावलम में सब खत्म हो करके बच्चा आपने टार्गेट्स को अचीव जरूब करेंगा खुश्या आगे बड़े हमारे साथ एक लाइव वीडियो कॉलर जुड़ी में हैं हमारे साथ आती रावत गुरुदेव जुड़ें गई हैं जो आपसे सवाल प सब्सक्राइब गुरुची प्राणाम मेरा नम आर्थी रावत है मेरा डेटो पर्थ है आज रवंबर 1987 जन समय है नौ पच कर पार्टिस मिनट रात का और जन स्थल है दिल्ली गुरुची मैं तीन साल से अपना काम कर रहे हूं जो इस तैंटर पूरा दुबा हुआ है जिस सब्सक्राइब गुरुची मेरे पास पौफ़त जारा क्राश हो चुका है और घरवाले मेरी शादी को लेकर भी परिशान है तिरका करके मुझे इस परिशानी से उतारिये बिड़ा तुमारी जनम कुली के अंदर पहले मैं आपको बता दू कि तुम मांग लेको यह दो दिम जानती ही होगी और चौथे घर के मांग लेक है चोते घर के अंदर मंगल देव, ग्यारने घर के अंदर उनकी राशी और चटे घर के अंदर इनकी राशी इन में से अगर positive बेखा जाए तो सिर्फ एक ग्यारवा घर और बाकी चोता और चटा घर हमेशा जीवन साथी और पुत्र के सुखों के लिए कमजूर बनता है और वैसे भी चौते घर के मंगल के लिए कहा जाता है कि पती देसो काम काज और लाब तीरो ही खराब दूसरी तुम्हारे कुली के अंदर कमी वो ये कि शनी देव की पूंद रश्टी चंदरमा के उपर और चंदरमा बारवे स्थान पर बारवे स्थान के चंदरमा को तो यहां तक कahren आ जाता है कि आद में इसी जनम में इसले जनम में भी घरीप होगा जब तक इसका इलाज नहीं होता तब तक तो यह चंदरमा बहुत ही खराब देने बाले है और चंदर्मा बार्वे में और चौथेजर में मंगल यह अपने आप में एक योगोर बन गया जो की इंसान को कमाने ना दे उसकी मेनत पे मेनत करवाई लेकिन रिजल्ट ना होने दे जिसका भला करो उसी से खिलाफत हो समझे और तुम जिसकी मदल करोगी वही तुम्हारे खिलाफ खड़े होगा यह सारी प्राब्लम में लेके बैठा हुआ है उपर से बुद्देव की दरश्टी ब्रस्पती के उपर बिजनसमेन बनाता है लेकिन खाली मटके जैसा जिसमें की सिर्फ हवाई हवा हो भरा हुआ ना हो अब यह तीन तीन लोग हैं जो तुम्हारे कामकास के लिए बिलकुल ठीक नहीं पती के सुक के लिए ठीक नहीं लेकिन एक और योगसूर शुक्र का इसके अंदर भी कहते हैं पती-पती के सुक देरी से और बान में उनके अंदर भी कुछ खास अच्छा न रहे और खास तोर पर अगर लब मेरीज की तरफ गई फिर तो खास तोर पर यह प्राब्लम पहला करेगा समझे इसलिए बेटा इनके उपाई करके चलना बहुत जरूरी है और वह उपाई क्या है सबसे पहले 43 दिन लगातार 1200 ग्राम चावल को दूट का छीटा मारके जल परवा करना फिर तीन धातु का चलना सोना तांबा चांदी एक एक ग्राम मिलवाके उसे अपनी रिंग फिंगर में डाल के रखा और तीसरा उपाई है 43 दिन लगाता 400 ग्राम गुड की रेवडी लेकर के उनको जल परवा करना अब फाइनल हो पाई शुकर वार के दिन मिटी के लोटे के अंदर सस्व का तेल भरकर उसमें मूँ बेकर के ढखकन को सीमेंट से बंद करना है और शरीवार की दुपैर को जब सीमेंट से सूख जाए वोसाफ़े तो उसके साथ 3-4 इंटे बंद के खड़े पानी में छोड़ के आना है और जब भी तुम्हारा चप्पल या जूता चोरी या गुम हो या घर में बहुत जाला सीला नाने लगे तो हर मेंने एक चमड़े की जुती लेकर के बेटा बारो बार किसी गरीब आइसार को दाल देगा ये उपाई करना बहुत ज़रूरी है तुम अपने लिए जब भी चमड़ा या लोहा खरीद के लाओ साथ में खिलाओने ज़रूर खरीद के लाने है इसका खास क्याल रखना है और शादी के बाद एक बहुत बड़े परहेंस की जूरत है और वो ये कि तुम्हे गुड़ खाना छोड़ना पड़ेगा और मिया बीबी कभी दिन के समय में एक ना हो इसका खास क्याल रखना है अगर ये हुआ तो बेटा ऐसी वस्ता में चाहे तो जीवन साथी बीमार हो चाहे तो दोनों में से एका बीमार होना तैह हो जाएगा आपस में अनसैटिस्वरक्शन फिलिंग चलेगी और जिसके चलते हुए बेटा आपस में तुमारे डिफ्रेंसिस तक भी क्रेट हो सकते हैं इसलिए इस चीज़ का खास क्याल रखना है और सारी जिन्दगी हर जनम दिन के बाद तरतालिस दिन तीन केले मंदिर के अंदर जरूर दे रहे हैं इतने से उपाई करके दिखो क्योंकि तुमारी पुल्ली के अंदर बिजनस के योग है तो इसके बाद बिजनस चलेगा और ये उपाई हो जाने के बाद में फिर अब तुमारी शादी अगले कुछी समय में आप देख लेना कि तैबी होगी और दाता की तरफ से सुख भी पाउगे गुरुदे जैसे भी आपने बताया कि जुन लोगों का चंदरमा बहुत मजबूत होता है उनको रुपय पैसे की कभी कमी नहीं होती है जिंदगी में लेकिन हमने ऐसे कई लोगों को देखा है जो कि अर्श से फर्श पर पहुंच जाते है रातो रात तो उन लोगों का चंदरमा खराब हो जाता है इसलिए उनके जिंदगी में एक्ती दुख तक्लीफे आज़ा है यह बार तुमने बिल्कुर सत्य कहीं रगे इस तरह से खराब करने वाले दो ही ग्रह होते हैं एक है बुद्ध जो बिन पहने के लोटे के करा लोड़क के इंसान को अज सिर्फ फर्श पर ले आता है लेकिन कई लोगों का तुमने देखा होगा कि पैसा ही लोट जाता है कैसे? जैसे किसी को प्रॉपर्टि करीने के लिए पैसे दिये लेकिन पैसा चलागा ना प्रॉपर्टि मिली ना पैसा कई लोग बिजनस करने के लिए पार्टनर को पैसे देते हैं पार्टनर सारे पैसे उसी के लगा के उनको खराब करके बार में अब उनका पैसा भी वापिस नहीं देता बहुत सारी दुनिया आपने ऐसी देखी होगी कि अच्छानक उसके एक इतना मोटा लॉस होता है कि जिनका वो काम करते हैं वो कंपनी ही भाग जाती है और उनका पैसा दिये बिना लेकिन ये जो सारे खराबिया है ये सारी खराबी चंद्रमा की देखी खराबिया है और इसके बाद में ऐसा इंसान भुरोसे के किसी को पैसा दे वो नहीं वापिस आता रिष्टेदार को पैसा दे वो नहीं वापिस आता ये भी सारी चंद्रमा की खराबिया है ऐसे वस्ता क कि अंदर बैटा जब भी आप लोग मकान बनाते हो रेनुवेशन करते हो कुछ भी रिपेरिंग करते हो बना बनाया मकान खरीबते हो समझे यह जड़ से ही बनाना स्टार्ट करते हो तब इस तरह के हालात उपन होते हैं क्योंकि लाल किताब के अंदर साफ तोर पे कहा गया है कि जिस तरह का शनी होगा उस तरह का चंदर्मा फल देगा और जिस तरह का चंदर्मा होगा उस तरह का शनी फल देगा तो यानि कि मकान बनाना, कंस्रक्शन करना, रेनुवेशन करना चंदर्मा के साथ सीरा ही संबंद हो गया तो ऐसी वस्था के अंगर अगर शनी के साथ में संबंदित है चंदर्मा या किसी भी तरह से शनी खराब है तो ये चंदरमा अपने आप बुरा होता चला जाता है और इसकी एक और बात बनती है कि जब भी इस तरह की खराबी आती है तो इंसान की जुबान में एक करवापन एक तीखापन आता है जिससे की सामने वालों को बातें भी बुरी लगते है आदमी का ओवर कॉंफिडेंस होना ही उसको डुबो भी देता है समझे और बहुत ज़्यादा भरोसा करना वो भी डुबो जाता है तो अगर इस तरह की अवस्ता हो चुकी है तो मैं अभी दो अनार की कटोरी वाला उपाई बता के हटाऊं कि तरतालेश दिन एक अनार का चिलका ले करके उसके चुरासी टुकडे कातने चोटे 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 और स्टील की कटोरी में डालके दूट से बरके अपने सराने रखे और सुबा उट करके मंदिर के अंदर लगे हुए पीपल के नीचे रखके आए ऐसे लोगों को ऐसा इलाज जरूर करना चाहिए अगर इस तरह की कोई खराबी जीवन में आ चुकी है जो हमने बताई लेकिन साथ में शनी के शनी के उपाई करने बहुत जरूरी है और शनी को अच्छा करने के लिए सबसे पहला उपाई करना जरूरी है बज़ाए उसे निकाल लेके शनी तब ही अच्छे होते हैं जब कुटे और कोवों की सेवा की जाए भैस की या भैसे की सेवा की जाए तो इसलिए ये अपने रोजमदा के नियम में शवाय कर लेजिए उसके बाल में शनी के दान की उड़े साबुट पर सरसो का तेल लगा करके हर शनी वार को दान करना शनी वार के दिन ही सुबा सवेरे सूरे उदे से पहले सरसो का तेल अपने शरी पर मलकर के बाद में गुमने पानी से सनाट करना इससे क्या होगा जोडों के अंदर की जो दर्द हैं जो शरीर के अंदर विकार पहला हो रहे हैं गुसा जो बढ़ रहा है इन सब में भी बहुत शांती मिलती बिटा इसलिए शनी वार की सुबा सुबा सुरे उदे से पहले पहले मालिश करके सूर्य उदे से पहले ही नहाना है ये काम करना बहुत सब्सक्राइब यह बिलकों परमानिक उपाई है और ये करने के पार चंद्र और शनी मिलकर के आपको सुख देंगे और आपकी दौलत को बिगड़ने नहीं देंगे लेकिन समय की कमी के कारण जाते जाते गुरुदेश से आज का खास गुरुमंत्र यानि चंद्रमा से संबंदित खास गुरुमंत्र लेते जाते हैं बड़ा बात चंद्रमा की हो रही है तो चंद्रमा का तो सीधा संबन हमारे मन से हमारे ग्यान से हमारे धैरे से और एक स्थिर मानसित्या के साथ में भी है ये खराब हो तो ये सब खराब भी होता है आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपने के कंट्रोल ही ने कर पाते नशे में चले जाते हैं ये चंडर्मा की सबसे बड़ी खराफी है इसके बारे में भी हमने जिकर किया था फिर दूसरी चीज़ जिनके चंडर्मा खराब हो जाते हैं वो इंसान उरती हुई जिंदगी दिखावे की जिंदगी उसके अंदर जावा रहता है कारण ये कि उसकी साइशक्ती नहीं होती लेकिन इसके साथ में ही इसके लिए बेटा ये भी कहा जाता है कि जिनका ये चंडर्मा खराब हो आप उनका टेस्स कराके देखिए उनके शरीर के अंदर सल्फर जो हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी होता है इसकी भी कमी होती है और उनी का चंदर्मा जिनका खराब होता है उनके शरीर में ये कमी बनती है इसको बेटा सदा अच्छा बना करके रखना बहुत ज़रूरी है दूसी चीज़ चंदर्मा चंदर्मा की अगर खराबी ज़दा बढ़ गई तो बहुत सारे बच्चे अपने मन को संभाली नहीं पाते बड़े अवस्तिस से जीवन विताते है उनको जो करने को कहा जाएं वो करते तो हैं लेकिन डरते हुए घपराते ये चंदर्मा की बहुत ही बड़ी खराबी है चंदर्मा खराब हो गया तो राइट आई पे उसके अंदर भी ये कोई ना कोई दिक्कत दे जाएगा और चंदर्मा खराब हो गया तो नज़र लगातार वीक पे वीक वीक वे वीक वो होती चली जाएगी या कौर्णिया की दिक्कता आजाएगी कि कौर्णिया में कोई ना कोई टोक पैदा हो जाते है इसलिए सबसे पहले आज गुरु मंतर में कही तरह कि मैं अमेरे को गुरु मंतर देने पड़ेंगी अगर बेटा आँखों के अंदर किसी भी परकार की दिक्कतानी शुरू हो गई और वो लगातार इसके अंदर प्राब्लम आती जा रही है और डॉक्टर कह रहा है दवाई भी दे रहे लेकिन उसके बावज़ ठीक नहीं हो रही तो एक उपाई ज़रूर करें और वो क्या है तरतालिस दिन लगातार साधा पानी नहीं पीना पानी में गुलुकोस चीनी स्क्वैश नमक कुछ भी डालके उसका फ्लेवर चेंज करके पियो इवन जो सुबह ब्रेश करते हैं वक्त में कुल्ला भी करना है न तो वो भी भरी सोड़ा मंगवालो सोड़े के स साथ में उसका कुल्ला कर लो लेकिन साधा पानी तरतालिस दिन तक एक बूंद आपके अंदर नहीं जाना चाहिए एक तो ये चीज़ हो चंद्रमा अगर खराब है तो सुबह के वक्त में दूद जरूर पियो लेकिन दूद में या तो हल्दी हो और या दूद में शाहत हो समगे देखिए चंद्रमा कितना अच्छा फल देना शुरू करता है ठीक है और चंद्रमा अगर आपका खराब है तो सबसे उत्तम उपाई सूम बार के देता बेटा चावल बनाएए उनको उबालिए उबाल के उसके अंदर चीनी मिक्स करिए या गुड की शक्कर मिक्स कर और ये मिक्स करके वेटा आप जाकर के इसको या तो जल परवा करो और अगर आप जल परवा नहीं करनाने चाते तो ऐसी अवस्था के अंदर पक्षियों के खाने के लिए एक अलग जगा पर रखता है तेक है इससे भी क्योंकि इससे बुद बीच में आ जागा और चंद् हूं तो ऐसे मैं अनार की कटोरी का आपको उपाई पताया है और जो सबसे उत्ता में पताया जो मैंने ध्यान लगाना पताया है शुरुआत में कि जो भी इंसान पंद्रा बीस मिल सुबे ध्यान लगाएगा अपने बड़े बज़र्गों के पाउं हाथ लगा करके अशीर पाउं हार लगाने में शरम करके देखो जिंगी अस्थिर होती चले जाएगी अपने ही विचारों में उलच के रह जाओगे समूत में डिसीजन लेकर के जो पार उताना चाहिए वो काबियत कभी नहीं आएगी ठीक है एक तो यह जिनके भी घर रिपेर होने हो कभी भी भी जिनके भी घर रिपेर होने हो घर में सीलन आई हो उसको ठीक करवाना हो उससे पहले शनी का दान करना शुरू कर दीजिए यानि कि उसको ठीक करने से पहले शनीवार सही शनीवार के दिन तवा चिम्टा यांगी थी कोई एक शीज लेकर के चलते हुए सादू को दान देना शुरू कर दो और जब तक ये रिपेरिंग चले तब तक नहीं उसके एक शनीवार बात तक भी बेटा ये दान जरूर करो और हर सोमबार को दूद्ध, चीनी, खान, ये शहर, ये सब मिलाकर बेटा मंदिर के अंदर देते रहो, थोड़े चावल भी देते हो, करके देखो, च इसलिए जो इनसान चंदर्मा को अच्छा रखी रखता है, उसके जीवन के अंदर ये दुख तकलीफ नहीं आती, इसलिए हमारे जितने भी गए हुए बुज़रग रिशिम्गुनी, उन्होंने हमें सिखाया कि मंदिर के अंदर पता से दो, मंदिर के अंदर मिश्री चड दूर चड़ाओ, पर मात्मा पे, बटा ये ऐसे नहीं बने रिवास, ये चंदर्मा को अच्छे करने के ही रिवास हैं, तो मंदिरों के अंदर बटा इस तरह की चीज़े परचाओ, और भोले नाथ की के पापाओ, हर तरह का दुख घर से दूर रहेगा, खुश्या आगए गुर्देर हुमारे दर्शो को कमाद बह्ष्ण करने के लिए और उन्हें लाप की जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मातरानी खुश्या दे, सदा सुखी रखे, खूब तरकी पाओ और सुख पाओ तो चली इसी के साथ वक्त हो चुला है आप सभी से अलविदा कहने का, लेकिन कल एक बाद फिर से हाजर होंगे एक नए विशाय के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़ा, नमस्कार